हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। साथियों, आज का पेपर सॉल्व करने वाले हैं वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का। आप किसी भी ट्रेड से आईटीआई करें, आज की डेट में अतः छब्बीस चार दो हज़ार बाईस की डेट में यदि आप एग्जाम देने गए थे iti 1st year का, तो आप अपना आंसर की मिला लीजिएगा। ज़्यादातर क्वेश्चन मुझे प्राप्त नहीं हुए क्योंकि जितने भी छात्र गए थे एग्जाम देने, ज़्यादातर क्वेश्चन जो थे वो आपके समीकरण टाइप के थे, जो कि मैंने यहाँ पर जो टाइप किया वो मोबाइल के द्वारा टाइप किया, तो टाइप करने में काफ़ी दिक्कतें हो रही थी। इसलिए मैंने जितना यहाँ पर क्वेश्चन मुझे समझ में आया, क्योंकि अच्छा जो यहाँ पर था, जो टाइपिंग करने में आसान था, वो क्वेश्चन मैंने कवर कर लिया। तो जितने भी छात्रों का अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है, सभी लोग इस वीडियो को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और जो छात्र आज की डेट में गए थे एग्जाम देने, सभी लोग अपना आंसर की मिला लीजिएगा। इसमें पहला क्वेश्चन पूछा गया था workshop calculation and science 1st year में कि यदि गर्म करने पर ठोस की लंबाई बढ़ती है तो क्या कहा जाता है। देखिए, गर्म की यदि ठोस की लंबाई गर्म करने पर बढ़ती है तो उसको साथियों रेखीय प्रसार बोला जाता है। क्या बोला जाता है? रेखीय प्रसार। लेकिन आपको कंफ्यूज करने के लिए सुपर ऑफिशियल प्रसार और घनीय प्रसार, क्षेत्रीय प्रसार यहाँ पर दिया गया है, लेकिन आप बिल्कुल कंफ्यूज न होइएगा। यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको रेखीय प्रसार के नाम से जाना जाता है। ए ऑप्शन सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि आ, थ्री एक्स रेखीय प्रसार के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन घर्षण गुणांक, बी ऑप्शन रेखीय प्रसार गुणांक, सी ऑप्शन सुपरफिशियल प्रसार गुणांक और डी ऑप्शन देखिए घनीय प्रसार गुणांक। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, जिसको घनीय प्रसार गुणांक के नाम से जानते हैं। डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसमें पूछा गया था कि उन मटेरियल को क्या कहते हैं जो रेडिएशन, कंडक्शन और कन्वेक्शन द्वारा उष्मा के प्रवाह को प्रतिबंधित करते हैं। A option conductor, B option insulator, C option लौह, डी ऑप्शन अलौह। तो उस धातुओं को बोला जाता है इंसुलेटर। क्या बोला जाता है? इंसुलेटर बोला जाता है। और यहाँ पर आपको इंसुलेटर बी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सारे क्वेश्चन मिलाते जाइएगा, हर एक क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और यदि आप पिछले साल के वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का पेपर देखना चाहते हैं या इंजीनियरिंग ड्राइंग का या प्रैक्टिकल का पेपर देखना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी। चैनल पे जाकर प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा, वहाँ पर आपको क्रम वाइज आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर चार में, जिसमें क्वेश्चन नंबर चार में पूछा गया था कि किसमें उष्मा चालकता सर्वाधिक होती है। जैसे कि ए ऑप्शन दिया गया है ठोस बर्फ, बी ऑप्शन पिघलती बर्फ, सी ऑप्शन पानी, डी ऑप्शन वाष्प। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है आपका क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, जिसको ठोस वाष्प के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर पाँच पे, जिसमें पूछा गया था कि इनमें कौन सा एक खराब ऊष्मारोधक है। ए ऑप्शन कांच, बी ऑप्शन कार्क और सी ऑप्शन दिया गया था रबड़, और नीचे आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि सॉ डस्ट दिया गया है। लेकिन यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको कांच के नाम से जाना जाता है। ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार, करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे, जिसमें कहा जा रहा है कि क्या सर्किट में प्रतिरोधों को सीरीज कनेक्शन में समान होना चाहिए। क्या सर्किट में प्रतिरोधों को सीरीज कनेक्शन में समान होना चाहिए? ए ऑप्शन धारा समान होना चाहिए, या वोल्टेज समान होना चाहिए, या प्रतिरोध समान होना चाहिए, या शक्ति समान होना चाहिए। तो ध्यान रखिएगा इसमें जो समान होना चाहिए वो केवल करंट जो होती है, जो धारा जो होती है वो समान होनी चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार, करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि यदि एक वोल्ट का ईएमएफ, जो यहाँ पर ईएमएफ होता है साथियों इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है, वो यदि एक एम्पियर करंट के प्रवाह का कारण बनता है, तो इसका यहाँ पर जो पूछा जा रहा है कि इसमें जो शक्ति होगी, जो पावर होगी, वो कितनी हो जाएगी। तो जब आप इसको निकालेंगे सही सूत्र के द्वारा तो यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक वाट होगी, क्योंकि यहाँ पर एक एम्पियर करंट की प्रवाह के धारा बनता है तो इसलिए यहाँ पर एक आपका वाट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर आठ पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा जा रहा है कि इनमें कौन सा ऊष्मारोधक है। A option thermocol, B option copper, C option brass, D option aluminium. तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए, जिसको थर्मोकोल के नाम से जाना जाता है। ए ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर नौ पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी था, जिसमें पूछा गया था कि इनमें से कौन सा एक खराब ऊष्मारोधक है। ए ऑप्शन कांच, B option cork, C option rubber, D option sawdust. तो साथियों देखिए इनमें से कौन सा एक खराब, खराब एकदम ऊष्मारोधक जो होता है वो कौन सा इसमें आता है। तो खराब के अंतर्गत आ जाए साथियों यहाँ पर कांच, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही हो जाता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर दस पे। ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट था, जिसमें पूछा गया था कि धारा की इकाई क्या होती है। फर्स्ट ईयर में काफ़ी इजी इजी क्वेश्चन पूछता है, कोई दिक्कत नहीं होती, सभी लोग कर लेंगे। तो धारा की क्या होती है, एम्पियर, और यहाँ पर आपको ए ऑप्शन देखने को मिल जाता है करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे, जिसमें पूछा गया था कि क्या सर्किट में प्रतिरोधों को सीरीज कनेक्शन में समान होता है। ये क्वेश्चन मैंने कई बार रिपीट कर दिया, दो बार रिपीट कर दिया, तो इसको ध्यान से देख लीजिएगा। जिसमें जो धारा होती है वो क्या होती है, समान होती है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे, जिसमें ये भी आपका क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन नंबर बारह है, प्रतिरोधक को सीरीज कनेक्शन में समान होना चाहिए, तो यही आपका दो बार यहाँ पर रिपीट हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, ये भी आपका इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट क्या पूछा गया, तो इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट क्या होती है, इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट होती है वाट, और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है ऑप्शन नंबर सी, ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर चौदह पे, इसमें पूछा जा रहा है कि एक एडजस्टेबल रजिस्टर में निम्नलिखित की लेवल है तो उनकी रेटेड की पावर क्या होगी। देखिए इसकी रेटेड यहाँ पर पावर पूछा गया। पहले तो ये क्वेश्चन आपको समझ में नहीं होगा, लेकिन आप ध्यान से पढ़ेंगे तो क्या पूछा जा रहा है आप इसको समझ पाएंगे। इसमें कहा जा रहा है कि यदि एक एडजस्टेबल रजिस्टर में यहाँ पर निम्नलिखित लेबल है तो उसकी यहाँ पर रेटेड पावर कहते हैं। एक यहाँ पर यहाँ पर चित्र दिया गया था यहाँ पर, तो उस चित्र को यहाँ पर मैंने कवर नहीं कर पाया, लेकिन जो छात्र यहाँ पर गए थे एग्जाम देने उन्होंने यदि सी ऑप्शन मारा होगा तो उसका सी ऑप्शन सही हो जाता। वो मैंने चित्र यहाँ पर कवर नहीं किया, जैसे ही छात्र मुझे बताया मैं वैसे यहाँ पर क्वेश्चन लिख दिया। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे, जिसमें पूछा गया था कि आँख की सतह से ऊपर देखने के लिए क्या टर्म है। ए ऑप्शन झुकाव का कोण, बी ऑप्शन घर्षण का कोण, सी ऑप्शन उन्नयन कोण और डी ऑप्शन अवनमन कोण। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जिसको उन्नयन कोण के नाम से जानते हैं। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।